तो भाई लोग सबसे पहले आप सबको जय श्री राम। दौर था 90s का और उस टाइम पर जो गोविंदा की एक जो लाइमलाइट थी या फिर जो गोविंदा सर की एक छवि थी वो काफ़ी अच्छी बनी हुई थी। हालांकि अभी भी अच्छी बनी हुई है, लेकिन मेरा मतलब है उनका जो स्टारडम है वो काफ़ी सर चढ़ के बोल रहा था उस टाइम पे। एक टाइम के बाद फिर लगभग सन 2002 के आसपास में जो उनका डाउनफॉल शुरू हुआ, उसके बाद धीरे धीरे उनको काम मिलना बंद हो गया। फिर धीरे धीरे जो है उनको एक तरीके से आप बोल सकते हो ऑडियंस ने नकारना स्टार्ट कर दिया कहीं ना कहीं। उसके बाद में अगर हम बात करें साल 2014 के आसपास एक फिल्म आई थी जिसका नाम था किल दिल, जिसमें हमको पाकिस्तानी एक्टर अली जफर, उसके साथ रणवीर सिंह, उसके बाद परिणीति चोपड़ा और गोविंदा सर देखने को मिले थे। गोविंदा सर ने यहाँ पर नेगेटिव कैरेक्टर को प्ले किया था, जो कि भैया जी नाम का एक विलेन है या फिर एक गुंडा है जो कि लोगों को मारने की सुपारी लेता है और इस काम को करते हैं रणवीर सिंह और प्लस में जो अली जफर है वो दोनों। यहाँ पर परिणीति चोपड़ा से रणवीर सिंह को प्यार हो जाता है। उसके बाद में जो स्टोरी है वो धीरे धीरे बिल्डअप होती है। उस टाइम पर बताया ये जाता है अकॉर्डिंग टू, अगर मैं मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से बात करूँ, लगभग 40 करोड़ के आसपास का खर्चा हुआ था मेकर्स का इस फिल्म को बनाने में। फिल्म को काफ़ी रिव्यूज़ वगैरह भी मिले थे जो कि नेगेटिव ही थे मोस्टली, और ऑडियंस ने इस फिल्म को नकार दिया था। और उसके बाद में जो गोविंदा सर है वो देखने को नहीं मिले किसी फिल्म के अंदर। और अगर बात करें एक जो उनका विलेन वाला जो करेक्टर है वो उन्होंने किसी फिल्म में नहीं किया। उसके बाद में एक फिल्म आई थी रंगीला राजा, जो कि मेरे को पता नहीं है कब रिलीज हुई थी, मे बी अभी जल्दी हुई थी, कोई 4-6 साल पहले हुई थी रिलीज। उसके अंदर हमको गोविंदा सर का डबल रोल देखने को मिलता है। ट्रेलर मैंने देखा था उसका और मूवी मैंने अभी तक नहीं देखी है। तो रंगीला राजा करके एक मूवी आई थी जिसमें एक अय्याश टाइप का एक भाई दिखाया गया था, एक भाई थोड़ा अलग टाइप का दिखाया गया था। मे बी स्टोरी लाइन कुछ ऐसी ही होगी उसकी, मैंने देखी नहीं। बात करेंगे इसके बारे में जब जब आप लोग कमेंट करोगे। तो सच में बोलूँ तो जो Kill Dill Movie थी उसका 40 करोड़ के आसपास का बजट था, 39 करोड़ उसने नेट कलेक्शन किया था। अगर हम वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन की बात करें तो बताया जाता है 52 करोड़ के आसपास इस फिल्म ने कलेक्शन किया था, जो कि आप बोल सकते हो फ्लॉप ही माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर बॉलीवुड में ये माना जाता है कि अगर आपका कलेक्शन 52 करोड़ है और आपका जो बजट है वो 40 करोड़ है तो फिल्म को फ्लॉप माना जाएगा। उसको एक एवरेज भी बोलने के लिए कम से कम 60 या 70 के आसपास का जो कलेक्शन है फिल्म को करना ज़रूरी है। आप क्या सोचते हो इस बारे में, या फिर भैया जी के ऊपर आपको कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो। अगली वाली वीडियो में हम उसके बारे में भी बात कर लेंगे। हालांकि उसके बाद जो है गोविंदा सर जो है अक्सर रियलिटी शोज वगैरह में हमको देखने को मिले हैं। उसके बाद में अगर बात करें तो उनका एक यूट्यूब चैनल भी है जहाँ पर वो खुद ही गाने गाते हैं और कभी-कभी दूसरों से भी गवा लेते हैं और उसमें वो डांस वगैरह अपना परफॉर्म करते हैं। सच बोलूँ तो अब एक जो वो वाइब थी ना 90s के टाइम पे उनके गानों में, उनके डांस में, हालांकि कोई कमी नहीं आई है, लेकिन जो एक वाइब थी 90s के टाइम पे उनके गानों में वो कहीं ना कहीं मिस होती नज़र आ रही है अभी के टाइम पे। और सच बोलूँ तो मेरे को लग रहा है काफ़ी टाइम से उन्होंने कोई गाना डाला भी नहीं है। और सच में बोलूँ तो मैंने विजिट भी नहीं किया काफ़ी टाइम से उनके चैनल पे। लास्ट टाइम मैंने जब विजिट किया था तो तब तक उन्होंने कोई गाना डाला नहीं था, उनका काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया था। ऑडियंस काफ़ी पसंद करती है भी उनको, और जो 90s के दशक में जो लोग थे जो गोविंदा सर को देखना पसंद करते थे, तो उन्होंने यही कहना है कि भैया गोविंदा सर आप प्लीज़ ये सब मत करो, आप बहुत ही टैलेंटेड एक्टर हो और आप यूट्यूब के लिए काम कर रहे हो, हमें बहुत बुरा लगता है और हम लोग पर्सनली चाहते हैं कि आपको एक अच्छा प्रोजेक्ट मिले। और वैसे भी गोविंदा सर ने बोला है कि मेरे को बहुत सारे ऑफ़र आते हैं मूवियाँ करने के लिए, कुछ नेगेटिव करेक्टर हैं या फिर कुछ ऐसे करेक्टर हैं जो कि मेरे को अच्छे नहीं लगते, इसलिए मैं रिजेक्ट कर देता हूँ। लेकिन फिर मैं सोचता हूँ कि यार मैं घर फ्री बैठा हूँ तो मैं कर ही लेता हूँ। फिर मेरे को लगता है कि अगर मैं ये करेक्टर्स वगैरह करूँगा तो कहीं ना कहीं मेरी फैमिली को बुरा लगेगा, कहीं ना कहीं मेरी ऑडियंस को बुरा लगेगा। ये जो चीज़ें हैं वो, और एक बार ही शायद इंटरव्यू में उन्होंने बोला था ऐसा कुछ, मैंने काफ़ी टाइम पहले देखा था, पक्का कंफर्म नहीं है, लेकिन मेरे को लगता है 80% यही बात है। अभी के लिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।